You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try.
Hi my angels, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? बहुत दिनों के बाद मैं आप लोग के साथ एक makeup लुक शेयर करने वाली हूँ। और कैसी लग रही मेरी ड्रेस? अच्छी लग रही है ना? तो ये green smoky eyes something makeup है और मुझे मेरी ड्रेस बहुत ज़्यादा पसंद है ये। और ये मेरे हस्बैंड ने मुझे गिफ्ट किया था। तो इसमें आस्तीन मतलब जो स्लीव्स है बहुत ही अच्छी, मतलब बहुत बड़ी सी फ्लेयर है और ये स्कर्ट्स टाइप की कुछ है, तो मुझे काफ़ी अच्छी लगती है मेरा मेरा ये ड्रेस। तो आप लोग को कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ओके। तो ये जो makeup है ना, ये मैं Hilary Rhoda के Makeup Kit के साथ करने वाली हूँ। इसमें जितने भी प्रोडक्ट, मतलब जितना भी प्रोवाइड कर रखा है इन्होंने, तो सब कुछ मैं इसी से यूज़ करूँगी। बस एक दो चीज़ें जो है बाहर से यूज़ करूँगी। तो ये contour shade, highlighter, face powder, blush और ये जो आई शेडोज़ है बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है। तो makeup को अच्छे से देर तक रखने के लिए गर्मियों में तो सबसे पहले आपको करना क्या है, फेस वॉश अच्छे से करना है। मैंने यहाँ पे जो गुड वाइब का rose hip face face wash लिया था, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग ये फेस वॉश है गाइस, और ड्राई स्किन वालों के लिए तो बेस्ट है। उसके बाद मैं यहाँ पे अपनी जो है थोड़ा सा स्किन केयर कर रही कर रही हूँ, आप लोग को पता ही है। तो मैंने यहाँ पे एक ग्लो मेरा जा चुका था, तो आज मैंने ग्लो वाला यहाँ स्क्रब यूज़ किया है। तो अगर आपकी स्किन पे ग्लो वगैरह हट गया है तो आप इस स्क्रब को यूज़ करिए। ट्रस्ट मी गाइस, इंस्टेंट आपका दिखेगा कि हाँ आपकी स्किन कितनी ज़्यादा क्लियर लगने लगेगी, ग्लो ग्लो सा लगने लगेगा। तो यहाँ पे मैंने इसको क्लीन कर लिया है और इसके बाद मैं यहाँ पे स्क्रब करने के बाद आप देख सकते हो मेरी स्किन कितनी ज़्यादा ग्लोई लग रही है। स्क्रब करने के बाद पोर्स ओपन हो जाती है, तो मैं यहाँ पे Korean nourishing sheet mask use कर रही हूँ। इससे क्या होता है कि आपका जो चेहरा है वो बहुत सॉफ्ट एंड शाइनी और ग्लोई बनाता है। ये कोरियन स्किन टाइप आप समझ सकते हो ना, उस टाइप के बनाता है। तो यहाँ पे मैं शीट मास्क यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो पैक भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि लेकिन मुझे इंस्टेंट ना ग्लो चाहिए था, इसलिए मैंने ये शीट मास्क यूज़ किया है। और आप देख सकते हो फेस कितने अच्छे से शाइन कर रहा है यहाँ पे। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, मतलब makeup स्टार्ट कर दिया मैंने। यहाँ पे गुड वाइब का Rose Glow Toner, और ये भी ग्लो के लिए होता है, तो मुझे ग्लो करने वाली चीज़ें ज़्यादा पसंद है। I hope कि आप लोगों को भी पसंद ही होगी। तो गर्मियाँ बहुत हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पे टोनर का यूज़ किया है। उसके बाद Hilary Rhoda का ये Pallete लिया, उसमें से ब्राउन कलर का शेड लेकर अपनी एब्रो को फिल करेंगे। अगर आप एब्रो नहीं फिल करते हो ना गाइस और ऐसे ही makeup कर लेते हो, then आपका makeup ना बहुत अजीब सा लगेगा। अगर आप एब्रो फिल करते हो फिर आप अपने makeup को कंप्लीट, मतलब ऐसा लगेगा कि हाँ एकदम परफेक्ट makeup किया है। उसके बाद इसको क्लीन करने के लिए आपको क्या करना है, एक कंसीलर ले लेना है।
इस Pallete में कंसीलर नहीं है तो इसलिए मैंने अलग से कंसीलर यूज़ किया। कॉम्पैक्ट मैंने उसी Pallete से लिया है। उसके बाद eye makeup पे आते हैं। eye makeup के लिए मैंने यहाँ पे लिया है पर्पल कलर का शेड, जैसे कि आप लोगों ने देखा मैंने यहाँ पे पर्पल कलर का शेड लिया है और इसको आ, मतलब कि पूरे लिड पे अच्छे से इसको अप्लाई कर लूँगी इस तरीके से। इसके बाद मैं इसमें से डार्क ब्राउन कलर का शेड लेकर अपने आउटर कॉर्नर पे इसको प्लेस करना है इस तरीके से और इसको जो है पूरी क्रीज लाइन पे आपको फैला देना है, मतलब फैला फैला के लगा देना है। उसके बाद हाफ कट क्रीज बनाएंगे। आप लोग कहते हो कि आप भी आप इतना हाफ कट क्रीज क्यों बनाते हो, क्योंकि हाफ कट क्रीज में makeup बड़ा अच्छा लगता है यार, बहुत क्लीन सा makeup लगता है, इसलिए मैं इतना कट क्रीज बनाती हूँ। तो ईजी है यार मतलब कट क्रीज बनाना। तो सेम Pallete की हेल्प से मैंने जो है कॉम्पैक्ट अप्लाई कर लिया था। उसके बाद इसके ऊपर फिर से डार्क ब्राउन कलर, ये हल्का सा ब्लैकिश ब्राउन लग रहा है ना, लेकिन ये ब्राउन ही कलर है। तो इस तरीके से मैंने इसको अप्लाई कर लिया और अभी इसी Pallete में से मैं लूँगी ग्रीन कलर और हाफ लिड पे इसे लगाऊंगी ग्रीन कलर को, आप देख सकते हो इस तरीके से। और इनर कॉर्नर में मैंने लाइट कलर का शेड पिक किया था, क्रीम कलर का, उसी Pallete की हेल्प से। उसके बाद ये ग्लिटर लाइनर लेकर अपने जहाँ पे क्रीज बनाया था वहाँ पे अप्लाई कर लूँगी इस तरीके से। और अभी आ, आते हैं लाइनर पे, तो मैंने यहाँ पे पर्पल का लाइनर लिया है। ये जेल बेस्ड लाइनर है, गर्मियों के लिए बेस्ट है क्योंकि ये वाटरप्रूफ होता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है और बहुत ही स्मूथ होता है, बहुत अच्छे से लग जाता है। तो इस वजह से इतने कम प्राइस में इतना अच्छा जेल लाइनर मुझे नहीं लगता कि कोई देगा। आते हैं फेस makeup पे। फेस makeup के लिए मैंने यहाँ पे लिया है जेल और ये रोज़ हिप गुड वाइब का जेल है क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा है और जेल आपके पसीने को बहुत ही अच्छे से रोकेगा, इसलिए मैंने आज सबसे पहले जेल लगाया है। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग जेल है यार, एक बार ज़रूर ट्राई करना आप लोग, पसीना तो आने ही नहीं देगा आपको। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है पर्पल का ये प्राइमर, क्योंकि और लॉन्ग लास्टिंग आपका makeup बनाने के लिए तो ज़रूरी होता है। तो यहाँ इसमें सिलिकॉन है, बहुत ही स्मूथ सा आपका makeup बना देता है। मिस रोज़ का मैंने यहाँ पे Pallete लिया था, उसमें से ग्लिटर मतलब कि थोड़ा हाईलाइटर शेड लेकर अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया। और आप भी फाउंडेशन मतलब उसी मिस रोज़ के Pallete से मैंने फाउंडेशन ले लिया है और एक डैम स्पॉन्ज की हेल्प से मैंने यहाँ पे जो है कर लिया। और थोड़ा सा makeup मेरा ड्राई लग रहा था क्योंकि मेरी ड्राई स्किन है। हल्का सा मैंने यहाँ पे आर्गन ऑयल डाल लिया है गुड वाइब का, और ये गोल्ड वाला था। और उसके बाद मैंने यहाँ पे जो है, अगर आपका कोई makeup ऐसा सूखा टाइप का हो गया है, ड्राई हो गया है, तो आप ऐसा कुछ कर सकते हो कि उसमें थोड़ा सा फेशियल ऑयल वगैरह डाल दो। उसके बाद मैंने यहाँ पे कंसीलर अप्लाई किया है वेट एंड वाइल्ड का अपने हाईलाइटेड एरिया को हाईलाइट करने के लिए। सी Hilary Rhoda के Pallete से मैंने पाउडर लिया है और अपने पूरे बेस को अच्छे से सेट कर लिया है जहाँ जहाँ मेरे कंसीलर मैंने अप्लाई किया था। उसके बाद मैंने यहाँ पे कॉन्टोर शेड लिया है ब्राउन कलर का अपने फेस को जो है ब्रॉन्ज करूँगी, क्योंकि आपको पता है बिना कॉन्टूरिंग मुझे पसंद नहीं है makeup. और कॉन्ट्र कॉन्टूरिंग करने से क्या होता है कि आपका पूरा जो शेप होता है फेस का बहुत ही अच्छे से उभर के आता है। तो बहुत ज़रूरी है आपको कॉन्टूरिंग करना। तो इस तरीके से मैंने अपने पूरे फेस की कर लिया और अभी नोज़ की कर, कर रही हूँ, क्योंकि you know guys कि मेरी नोज़ थोड़ा सा मैंने मिट्टी ज़्यादा लगा दी है। तो इस तरीके से मेरी नोज़ भी कॉन्टूर हो गई। ब्लश के लिए भी मैंने वही Pallete ले लिया। तो ज़रूरी नहीं है आपके पास बहुत ढेर सारा सामान हो तभी आपका जो है makeup हो पाएगा। अगर आप ऐसी कोई Pallete लेते हो अच्छी कंपनी की तो आप makeup बहुत ही अच्छे से कर सकते हो। टेक्निक होनी चाहिए makeup की। और उसी में से मैंने हाइलाइटर भी ले लिया है। और आते हैं फिर से eye makeup पे। तो डार्क ब्राउन शेड मैंने इनर कॉर्नर पे लगाया था लोअर लैश लाइन के। वाटर लाइन पे मैंने यूज़ किया है इन कलर का काजल, वाइट काजल। और फिर लोअर लैश लाइन पे यूज़ करूँगी ग्रीन कलर का eye shadow और इस तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद मेरा eye makeup कंप्लीट है। मैं यहाँ पे मस्कारा लगाना भूल गई थी, बट आप मत भूलिएगा। और अभी आते हैं लिपस्टिक पे। तो लिपस्टिक सॉरी ये पर्पल कलर का मैं एक बार फिर से इस पर अप्लाई कर रही हूँ ताकि थोड़ा सा you know purplish look नीचे भी आ जाए। उसके बाद आईब्रो बोन को भी हाईलाइट कर लेंगे हाईलाइटर Pallete से, सॉरी हाईलाइटर शेड से। उसके बाद मैंने यहाँ पे पर्पल का जो है ये है तो आईलाइनर, लेकिन मैंने इसे एज जो है लिप लाइनर यूज़ कर लिया है। ये डार्क ब्राउन है, लिंक होगा सबका डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स में सारे। उसके बाद जो है ये लिपस्टिक लूँगी मैं इसी Pallete की हेल्प से और हल्का सा शेड लूँगी ब्राउन, उसको मिक्स करूँगी तो इस तरीके का शेड बन गया। और अभी जो है makeup सेटिंग स्प्रे मैं यूज़ कर रही हूँ और सारे प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप बाय कर सकते हो। और डिलीवरी स्टार्ट हो गई है गाइस पर्पल पे, तो आप ले सकते। सो I hope guys कि आप लोग को मेरा ये makeup लुक अच्छा लगा हो, और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर बनता है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all, bye bye.